आउज बिल्लाहिमिन श्यटवान रहीम बिस्मिल्लाहिर रौक्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मौसी नवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसिज यूट्यूब चैनल दोस्तों बॉटम में आपको दो और नए आइकान नज़र आ रहे हैं जो के मेरे दो और नए यूट्यूब चैनल्स के हैं इनको भी आप जल्दी से ओपन करके इनको सब्सक्राइब कर लें क्यूंकि 24 और 7 टीचर्व ऑनलाइन के उपर मैंने आपके जो मुश्किल सब्जेक्ट हैं उनके अपने लेक्शर्स रिकॉर्ड करक हैं और उन से आपको इन्शाल्ला फाइदा भी होगा और सीखने का भी मौका मिलेगा इसी तरह जो तुम दूसरा आपको चैनल नज़र आ रहा है की तू सक्सेस को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लें इसके उपर जो है मैंने आपकी एक्जैम की तैयारी के हवाले से मैट अप्लोड है और इन्शाल्ला मिल्टम का भी मैं बहुत जल्द अप्लोड कर दूंगा तो आप इन तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लें तक कि आप जहां सीख सकें और मेरी वीडियो से फाइदा उठा सकें दोस्तों आज की यह जो मेरी वीडियो है वह मेरी वीडियो है दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने जीडिबी की तरफ और बिफोर स्टाइटिंग अबर जीडिबी फॉस्ट फॉस्ट फॉल वीडियो को देख लेते हैं और मैं अपनी हर वीडियो के अंदर आप लोगों को यही कहता हूं कि यू आर फॉकसिंग ऑन दी रिक्वार्मेंट इ इन या सक्सेस्फुल वे तो आप लोग जो रिक्वार्मेंट हैं उनको बड़े गोर से देखा करें क्योंकि उसमें चोटी चोटी चीज़े होती हैं जिनको आप इग्नोर कर जाते हैं और जिनकी वज़ा से आपके नंबर जो हैं वो अच्छे नहीं आते तो हम में जो है इ स्क्रेश के नियुकर यह तो हमारे इस जीड़ी की रिक्वार्मेंट की कारो तो आपको, आपको ए जो प्रक्रार वह उसको बूस्त करती हैं तो यह दोस्तो हमारेbed, इस जीड़ी विखार्मन्ट बढ़ते हैं इसके इस्सविशन की दिध स्थितरस दुस्तों आपको तो solution A, मतलब part A, जो आपको पहला question था, उसका solution जो है, वो आपको नजर आ रहा है, इसके अंदर जो है, आपको instruction दी गई है, you are writing your answer in a bullet form, our points shape, आपने points की शकल में जो है, अपना answer लिखना है, first, जो मैंने point लिखा है, उसको मैंने लिखा है, efficiency and effectiveness, कि हम अगर अपनी जो pre-requisite है, किसी भी business की, अगर हम उनको पूरा कर लेते हैं, तो it means के we are running our business in an effective way, हम यह जाते हैं, कि हमारा जो business है, वो effective way के अंदर जो होना चाहिए, तो इसलिए हम जो है, यह इसकी जो pre-requisite है, उनको फारियों को पहले ही जो है, वो पूरा कर लेते हैं, तो तो इसके साथ ही, मैं या चैनल 24 और 7 teachers online शुरू किया है, जिसके उपर आपके इस subject introduction to business के जो है, वो lectures available हैं, तो आप उस channel को ज़रूर विफिट करें, उसका जो URL है, आपको description में भी मिल जाएगा, और start of the video के उपर भी आपको मिल जाएगा, तो उसमें आप जाएगा, तो उसमें आप जाएं, और इसके इंदर मैंने better control लिखा है, वो क्या है, कि आप अगर किसी भी business की जो prerequisit हैं, उनको पहले से पूरा कर लेते हैं, तो इसका मतलब यह है, कि आप अपने business को जो है, अच्छे से control आपने करना है, और अच्छे से आपने control उसका संभाल लिया है, अगर आप उसकी prerequisits को प पूरा ना करने की वजह से, इसके बाद तीसरा point है, analysis the market, हम जब prerequisit जो है, पूरी कर लेते हैं, तो it means कि we have analyzed the whole market, और हमें पता चल गया है, कि हमारी market क्या है, हमारे target audience या हमारे target customer कौन कौन से होंगे, यह सारी चेसे हम जो है, वो prerequisit के अंदर पूरी कर लेते हैं, then we have start the new business फिर हम उस करोबार को शुरू करते हैं, उसके बाद दोस्तों आखरी जो point मैंने लिखा हूँ, feed the industry, अब यह भी that point is also related to the above point analysis of the market, क्योंकि हम जो है, pre-requisit से हमें यह पता चलता है, कि हम कौन सा business शुरू करने जा रहे हैं, हम किस industry के अंदर fall करेंगे, हमारी growth क्या होगी, हम हमारे cash inflows क्या होंगे, हम कितनी चीज़ें उधार पर फरोग करेंगे, तो हमें उस industry के बारे में जो है, वो complete information जो है, वो मिल जाती है, तो दोस्तों, यहां पे जो है, मैंने फिरस चार point को discuss किया है, और हमें जो instruction दी गई है, वो यह दी गई है, कि you are writing only two points for each question, हमने हर question क्या give two points लिखने हैं, यहां पर मैंने four लिखने हैं, जरूरी नहीं है कि आपने इन ही में से लेना है, मेरा मकसद जो है, वो आपको फिरस idea देना था, वो मैंने आपको दे दिया है, तो अब आप चाहें तो इन में से point लें, क्योंकि mostly जो student हैं, वो यही fame to fame, यही point copy की और भेज दिये, वो तो even that के, इसके detail भी नहीं लिखते हैं, तो उससे क्या होता है, जिरू आ जाता है, तो आप लोग कोशिश किया करें, कि जो मैं idea देता हूं, उसको perceive करते हुए, आप अपनी assignment जो है, वो खुद नई, एक unique copy बनाया करें, इसके बाद हमारा जो दूसरा question था, वो जो credit fail है, वो कैसे business को boost up करने में helpful होती है, तो इसमें पहला जो point है, additional cash flow, जब हम किसी भी चीज़ को उधार के उपर fail कर रही होंगे, तो उससे हमें additional cash flow generate होता है, क्योंकि उधार पर जो भी चीज़ पर उखत की जाती है, उसके जो rate होते हैं, वो as compared to the normal fail, वो ज्यादा होते हैं, तो इससे हमें additional cash flow भी मिलेगा, the risk is also associated with that point, कि ये भी हो सकता है, कि वो उधार वाले पैसे आपको मिले ही ना, इसके बाद second point है, additional fail to the product, कि आप जब कोई चीज़ उधार पे fail करते हो, तो फिर आपकी कोशी यही होती है, कि ज्यादा से ज्यादा fail हो, और ज्यादा से ज् है, वो fail जब होगी, तो उसमें भी आपको risk factor involved हो सकता है, तो जब आपकी fail व्यादा होगी, तो आपकी जो product है, वो भी व्यादा fail out होगी, इसके बाद आपकी expand the business, जब आप credit के उपर चीज़ों को fail कर रहे हैं, और बस चीज़ों को बेचते चले जा रहे हैं, it means, कि you are expanding your business, आप अपने business को जो है, वो बढ़हना भी जा रहे हैं, तो जब आपकी fail व्यादा होगी, it will also increase the growth of that business, वो उसकी growth जो है, वो automatically आपकी बढ़हा देगे, इसके बाद last point है, customer loyalty, जब आपकी fail जो है, वो credit पे व्यादा होगी, तो आपके जो customer है, वो भी आपके साथ loyal होंगे, औ और आपका जो business है, वो boost करेगा, तो दोस्तों, ये मैंने दोरनों question के जो है, वो 4-4 point आप लोगों के से discuss कर दी है, you all, you have also written these points, बलके मैं तो ये कहूंगा कि आप इन points को लिखे ही न, आप कोई और points बनाएं, और उनकी फिर आगे detailed आप अपना GDP बनाएं, दोस्तों, ये था हमारा GDP, MGT211 का, आखिर में मैं फिर आप लोगों को कहूंगा, 24 hour, 7 teachers online पे जाहिए, वहाँ पे मेरे MGT211 के हैं, CS201 के हैं, और बहुत सारे subject, almost 15 subject हैं, तो आप उन lecture से भी जरूव फाइदा उठाएं, और इन्शाला आपको वहाँ से सीखने का मौका मिलेगा, दोस्तों, भाई को इजावद दीजिए, मिलते हैं अगली किफी एफार्मेंट solution के साथ, ये GDP solution के साथ, उफ़कत तक के लिए, अला हाफिव!